ऐसी दीवानगी देखी नहीं कहीं मैंने इसलिए। तो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। तो कैसे हैं आज आप लोग? आज आप लोगों को एल्डोल संघनन के ट्रिक बताने वाला हूं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक तब कीजिएगा जब वीडियो पसंद आए। चलिए ट्रिक की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आपको मिलेगा ऐसी दीवानगी। तो ऐसी दीवानगी के लिए हम लिखेंगे एसिटल्डिहाइड, कितना अणु? दो अणु, टू मोल। नेक्स्ट नहीं, नहीं से बन गया एन ए ओ एच, जिसका नाम है सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो अब बात आती है रिएक्शन की। तो रिएक्शन कराते हैं एसिटल्डिहाइड के दो अणु। अब दो अणु है तो उसका फार्मूला एसिटल्डिहाइड का C H three C H O, दो अणु की बात किया है तो इसको एक बार और लिखेंगे लेकिन तोड़कर। सी एच थ्री को मैंने सी एच टू और एच में तोड़ दिया, सी एच ओ को मैंने साइड में लिखा। अब बात आती है रिएक्शन की, तो हम क्या लेते हैं डाइल्यूट एन ए ओ एच, जहां रिएक्शन कराएंगे तो ये एच ओ के साथ अटैच हो जाता है और ओ एच बन जाता है, जिसे हम बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या एल्डोल के नाम से भी जानते हैं। अब बात आती है सर इसको बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड क्यों कहते हैं, तो जहां फंक्शनल ग्रुप जुड़ा है, क्रियात्मक समूह जुड़ा है, उसके जस्ट बगल वाले को हम अल्फा बोलेंगे, नेक्स्ट को बीटा बोलेंगे, फिर उसके बाद आपको गामा देखने को मिलता है। तो बीटा पोजीशन पर ओ एच अटैच है, इस कारण इसका नाम बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है। नेक्स्ट नाम हम beta hydroxy butanal, butanal, butanol नहीं, ब्यूटेनल भी कहते हैं। नेक्स्ट, अगर इसी रिएक्शन को आप इतना लिखते हैं तो भी आपको प्रॉपर नंबर मिल जाता है। लेकिन बात आती है कंडेंसेशन यानी कि संघनन की, तो आपको याद रखना पड़ेगा एच टू ओ को यानी कि जल को रिमूव किया जाता है। अब रिमूव करेंगे तो कैसे करेंगे, इसी कंपाउंड को मैंने यहां पे लिखा। अब बात आती है एच टू ओ कहां से रिमूव होगा, तो यहां से ओ एच रिमूव होगा और यहां से एच रिमूव होगा, तो यहां बचेगा क्या, सी एच बचा। बगल में क्या है, सी एच, साइड में क्या है, C H three, right side में क्या है, सी एच ओ। अब इसके बैलेंस को कंप्लीट करने के लिए हमें डबल बॉन्ड लगाना पड़ेगा, क्योंकि कार्बन के पास एक हाइड्रोजन है, टोटल चार बॉन्ड होना चाहिए। तो एक दो तीन चार, इसके लिए भी एक दो तीन चार, जिसका नाम है ब्यूट टू इन अल।
अच्छा दोस्तों, जरूरी नहीं है कि आप एल्डिहाइड ही लें, आप कीटोन भी ले सकते हैं जिसमें अल्फा हाइड्रोजन कंटेनिंग हो, यानी कि आइए समझते हैं। देखिए दोस्तों, अगर मैं यहां बात करूं तो ये क्या है भाई, ये एल्डिहाइड है और एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप है, तो उसके जस्ट बगल वाले को हम बोलते हैं अल्फा कार्बन, और अल्फा कार्बन के साथ अटैच हाइड्रोजन अल्फा हाइड्रोजन कहलाता है। यही नीचे वाले रिएक्शन की अगर हम बात करें तो ये है कीटोन फंक्शनल ग्रुप, तो ये होगा आपका अल्फा, ये होगा आपका अल्फा। तो यहाँ लेफ्ट साइड या राइट साइड में भी देखेंगे तो भी उनके साथ हाइड्रोजन अटैच है। सर इस बार बिखरा के नहीं लिखे हो, तो आप ऐसे बिखरा के भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ अल्फा हाइड्रोजन की संख्या थ्री, यहाँ भी थ्री, वन टू थ्री, ओके। अब बात आती है रिएक्शन की। ये रिएक्शन फर्स्ट रिएक्शन है जो मैं पहले आपको अभी समझाया हूं। बात आती है सेकेंड रिएक्शन जिसे हम कीटोन कहते हैं। तो, तो कीटोन में क्या करते हैं, कीटोन में भी दो अणु रिएक्टेंट अभिकारक लेते हैं और इसको मैंने तोड़ के ऐसे लिखा, ये भी कीटोन है, ये भी कीटोन है, सेम। अब बात आती है इसकी जो हाइड्रोजन है वो यहाँ पे अटैच हो रहा है, सही है। बाकी जो बच गया उसको मैंने सेम टू सेम लिखा, C H three C O H, सही है। फिर इसके साथ क्या अटैच है, सी एच थ्री नीचे के साइड लिखा, सी एच टू, उसके बाद सी ओ सी एच थ्री, जिसे हम बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन कहते हैं या उसी को कीटोल भी कहते हैं। तो आप इस रिएक्शन को लिखें या इस रिएक्शन को लिखें, आपकी मर्जी। मैंने बताया कि एल्डिहाइड कीटोन को भी लिख सकते हैं, जिसे हम कार्बोनिल कंपाउंड के नाम से भी जानते हैं। अब बात आती है संघनन यानी कि कंडेंसेशन। तो आप एच टू ओ यानी वाटर को रिमूव करके आगे भी इसके प्रोसेस को बता सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो मजा आया तो एक लाइक बिल्कुल कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।